नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आज मैं बात करने जा रहा हूं लेखक धर्मवीर भारती द्वारा लिखी गई पाठ, जिसका शीर्षक है Mera Chota Sa Niji Pustakalaya. इस पाठ में लेखक ने अपनी आत्मकथा के बारे में बताया है। तो चलिए दोस्तों, शुरू से इस पाठ को समझने की कोशिश करते हैं। सन उन्नीस सौ नवासी में जुलाई महीने की बात है, जब लेखक को एक के बाद एक तीन बार हार्ट अटैक आए थे। उन तीनों में से एक अटैक तो इतना खतरनाक था कि उस समय लेखक की नब्ज, सांस और यहाँ तक कि धड़कन भी बंद हो गई थी। उस समय डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया था, लेकिन डॉक्टर बोर्जेस ने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने लेखक को 900 वोल्ट्स के शॉक्स दिए, जिस कारण लेखक के जीवन तो लौट गए, लेकिन इस प्रयोग के कारण लेखक का 60% हार्ट हमेशा के लिए नष्ट हो गया। अब लेखक का सिर्फ 40% हार्ट ही काम कर रहा था और उस हार्ट में भी तीन रुकावटें थी, जिसके कारण उनका ओपन हार्ट ऑपरेशन करना था। लेकिन सर्जन को डर था कि अगर ऑपरेशन कर भी दिया गया तो यह भी हो सकता है कि ऑपरेशन के बाद हार्ट रिवाइव ही ना हो। फिर सभी ने यह निर्णय लिया कि अन्य विशेषज्ञों की राय लेने के बाद ही ऑपरेशन के बारे में सोचेंगे। तब तक लेखक को यह सलाह दी गई कि अब वे अपने घर जाकर बिना हिले डुले आराम करें। लेखक का मन था कि उन्हें उनके बेडरूम में नहीं रखा जाए, बल्कि उनके किताबों वाले कमरे में ही रखा जाए। फिर लेखक की इसी जिद को मानते हुए उन्हें उनके किताबों वाले कमरे में ही लिटा दिया गया। लेखक को लगता था कि उनके प्राण उस कमरे की हजारों किताबों में बसे हैं, जो पिछले 40-50 सालों में धीरे-धीरे लेखक के पास जमा होती गई थी। ये सभी किताबें लेखक के पास किस प्रकार जमा हुई और उन किताबों को इकट्ठा करने की शुरुआत लेखक ने कैसे की, इन सभी के बारे में लेखक हमें बाद में बताते हैं। पहले तो लेखक हमें यह बताना चाहते हैं कि उन्हें किताबें पढ़ने और संभाल कर रखने का शौक कैसे आया। इन सब की शुरुआत लेखक के बचपन से होती है। उनके पिता की बहुत अच्छी खासी सरकारी नौकरी थी। उस समय जब बर्मा रोड बन रही थी तब उनके पिता ने बहुत सारा धन कमाया था, लेकिन लेखक के जन्म से पहले ही उनके पिता को गांधी जी के द्वारा बुलाया गया, जिसके कारण लेखक के पिता को सरकारी नौकरी छोड़नी पड़ी। उनके पिताजी की सरकारी नौकरी छूट जाने के बाद उनके परिवार को आर्थिक कष्टों से गुजरना पड़ा। फिर भी लेखक के घर में पहले की तरह प्रतिदिन पत्र पत्रिकाएं आती रहती थी और इन पत्र पत्रिकाओं में आर्य मित्र साप्ताहिक, वेदोदम, सरस्वती और गृहिणी थी और साथ में दो बाल पत्रिकाएं खास तौर पर लेखक के लिए बाल सखा और चमचम आती थी। लेखक के घर में बहुत सारी पुस्तकें थी, लेकिन उनकी प्रिय पुस्तक थी स्वामी दयानंद जी की एक जीवनी जो कि बहुत ही मनोरंजक शैली में लिखी हुई थी और अनेक चित्रों से सजी हुई थी। लेखक की माँ लेखक को स्कूल की पढ़ाई करने पर ज़्यादा जोर दिया करती थी, क्योंकि लेखक की माँ को यह चिंता लगी रहती थी कि उनका लड़का हमेशा पत्र पत्रिकाओं को ही पढ़ता रहता है। अगर वह कक्षा की किताबों को नहीं पढ़ेगा तो कक्षा में पास कैसे होगा। दरअसल लेखक स्वामी दयानंद जी की जीवनी पढ़ा करते थे, जिस कारण उनकी माँ को हमेशा यह डर रहता था कि लेखक कहीं खुद साधु बनकर घर से भाग ना जाए। लेखक कहते हैं कि जिस दिन उन्हें स्कूल में एडमिशन कराया गया, उसी दिन शाम को लेखक के पिता ने लेखक की उंगली पकड़कर लेखक को घुमाने ले गए। घुमाते समय लेखक के पिता ने लेखक को लोकनाथ की एक दुकान पर मिट्टी के बर्तन में ताज़ा अनार का शरबत पिलाया और लेखक के सिर पर हाथ रखकर बोले कि लेखक उनसे वादा करे कि वे अपने पाठ्यक्रम की सभी किताबें भी उतना ही मन लगाकर पढ़ेगा जितना कि लेखक पत्रिकाओं को पढ़ता है, और वह अपनी माँ की चिंता को भी दूर करेगा। लेखक आगे कहते हैं कि यह सब उनके पिताजी का ही आशीर्वाद था, जिसके कारण लेखक कठिन मेहनत करके तीसरी और चौथी कक्षा में अच्छे नंबर लाए और पांचवी कक्षा में तो लेखक प्रथम आए। लेखक के इसी मेहनत को देखकर लेखक की माँ की आंखों में आंसू भर आए और उन्होंने लेखक को गले लगा लिया। उस समय लेखक के पिता केवल मुस्कुरा रहे थे। उन्होंने लेखक को कुछ नहीं बोला, क्योंकि लेखक को अंग्रेजी विषय में सबसे ज़्यादा नंबर मिले थे और इसी कारण लेखक को स्कूल से इनाम में दो अंग्रेजी की किताबें प्राप्त हुई। उनमें से एक किताब में पक्षियों की जातियों, उनकी बोलियों और उनकी आदतों की जानकारी मिलती है और दूसरी किताब थी ट्रस्टी द रग, जिसमें पानी के जहाज़ों की कथाएं थी। उसमें यह लिखा था कि जहाज कितने प्रकार के होते हैं, उसमें कौन-कौन सा सामान लाद कर लाते हैं, कहाँ से लाते हैं और कहाँ ले जाते हैं, नाविकों की ज़िंदगी कैसी होती है, कैसे कैसे द्वीप मिलती है, कहाँ वेल होती है और कहाँ शार्क होती है। इन दो किताबों ने लेखक के लिए एक नई दुनिया के द्वार खोल दिए। उस दुनिया में पक्षियों से भरा आकाश और रहस्यों से भरा समुद्र था। लेखक के पिता ने उनकी अलमारी के एक भाग से अपने सामानों को हटाकर जगह बनाई और उस जगह में दोनों किताबों को रख दिया और उन्होंने लेखक से कहा कि आज से यह जगह तुम्हारी अपनी किताबों का है, अब यही तुम्हारी खुद की लाइब्रेरी है। और आगे चलकर यहीं से लेखक की लाइब्रेरी की शुरुआत हुई, जो कि आज एक बहुत बड़े कमरे में बदल गई। लेखक किशोरावस्था में गया, स्कूल से कॉलेज, कॉलेज से यूनिवर्सिटी गया, डॉक्टरेट हासिल की, यूनिवर्सिटी में अध्यापन किया और अध्यापन छोड़कर इलाहाबाद से बम्बई आ गए और संपादन किया।
साथ ही अपनी लाइब्रेरी का भी विस्तार करते गए। लेखक को किताबें पढ़ने का शौक तो था, लेकिन किताबें इकट्ठा करने का पागलपन कैसे सवार हुआ, यह भी लेखक अपने बचपन के एक अनुभव में बताते हैं। इलाहाबाद में विश्वविद्यालय की लाइब्रेरी के साथ अनेक कॉलेज की लाइब्रेरियां तो है ही, इसके साथ ही इलाहाबाद के लगभग हर मोहल्ले में एक अलग लाइब्रेरी है। दरअसल इलाहाबाद में हाई कोर्ट है, इसलिए वकीलों और अध्यापकों की अपनी अलग से लाइब्रेरियां है। और उन सभी लाइब्रेरियों को देखकर लेखक भी सोचा करते थे कि क्या उनकी भी कभी वैसी लाइब्रेरी होगी। लेखक के मोहल्ले में एक लाइब्रेरी थी जिसका नाम हरि भवन था। स्कूल से छुट्टी होते ही लेखक उस लाइब्रेरी में चले जाते थे। मोहल्ले के उस छोटे से लाइब्रेरी में खूब सारे उपन्यास थे। जब शुक्ला जी उस लाइब्रेरी के लाइब्रेरियन थे तो वे लेखक से कहते थे कि अब उठ जाओ बच्चे, पुस्तकालय बंद करना है। तब लेखक तुरंत वहां से उठ जाते थे। लेखक के पिता की मृत्यु के बाद लेखक के परिवार की आर्थिक स्थिति खराब हो गई थी, जिस कारण लेखक का फीस जुटाना तक मुश्किल हो गया था और यहाँ तक कि किताबें खरीदना भी संभव नहीं था। इसके बाद लेखक को एक ट्रस्ट की तरफ से कुछ रुपए मिला। फिर लेखक ने उन रुपए से सेकंड हैंड प्रमुख पाठ्य पुस्तक खरीदा, बाकी पाठ्य पुस्तक सहपाठियों से लेकर पढ़ा और स्टडी नोट्स बनाया। उसी साल लेखक ने अपनी माध्यमिक शिक्षा की परीक्षा को पास किया और फिर वे पुरानी पाठ्य पुस्तकें बेचकर बीए की पाठ्य पुस्तकें लेने के लिए एक सेकंड हैंड बुक शॉप पर गए। सारी पाठ्य पुस्तकें खरीद कर भी दो रुपए बच गए थे। तभी लेखक ने देखा कि सामने के सिनेमा घर में न्यू थिएटर्स में देवदास फिल्म लगा था। उस समय उस फिल्म की काफ़ी चर्चा हो रही थी, लेकिन लेखक की माँ को सिनेमा देखना बिल्कुल पसंद नहीं था। लेखक ने अपनी माँ से कहा कि किताबें बेचकर दो रुपए बचे हैं। इसके बाद लेखक अपनी माँ की सहमति लेकर ही फिल्म देखने गए। फिल्म का पहला शो खत्म होने में अभी समय था, इसलिए लेखक पास में ही अपने जान पहचान की एक किताब की दुकान पर गए तो अचानक लेखक को उस बुक शॉप पर देवदास नाम की एक पुस्तक दिखी, जिसके लेखक शरद चंद्र चट्टोपाध्याय है। उस किताब का मूल्य केवल एक रुपया था। लेखक उसी दुकान पर अपनी पुरानी किताबें बेचते थे। लेखक उस दुकानदार का पुराना ग्राहक था, तो इसलिए उस दुकानदार ने लेखक से कहा कि वह उनसे कोई कमीशन नहीं लेगा, वह केवल दस आने में लेखक को वह किताब दे देगा। फिर लेखक सोचते हैं कि इस डेढ़ रुपए में फिल्म देखकर क्या होगा, क्यों ना दस आने में देवदास की किताब ही खरीद लेते हैं।
फिर लेखक घर लौटकर वह किताब अपनी माँ को दिखाया तो लेखक की माँ की आंखों में आंसू आ गए। लेखक को यह मालूम नहीं था कि वह आंसू खुशी के थे या गम के। दरअसल वह किताब लेखक ने अपने पैसों से खरीदी थी और वह किताब लेखक की निजी लाइब्रेरी की पहली किताब थी। इसके बाद जब लेखक का ऑपरेशन सफल हुआ तब उस दिन एक मराठी कवि विंदा करंदीकर उनसे मिलने आए थे। उन्होंने लेखक से कहा, भारती, ये सैकड़ों महापुरुष जो पुस्तक रूप में तुम्हारे चारों ओर उपस्थित है, इन्हीं के आशीर्वाद से तुम बचे हो। इन्होंने ही तुम्हें दोबारा जीवन दिया है। फिर लेखक ने मन ही मन कवि विंदा करंदीकर और सभी महापुरुषों को प्रणाम किया। लेखक को पता था कि उनके द्वारा इकट्ठी की गई सभी पुस्तकों में उनके प्राण बसते हैं, जिस प्रकार तोते में राजा के प्राण बसते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर करके आप हमारा आत्मविश्वास बढ़ा सकते हैं और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बताएं। धन्यवाद।